स्मृति की वीथियों से एक लंबी टेर आ रही है। चिंगारियाँ बुझ गईं, पर ताप है कि कम ही नहीं हो रहा। दुख को कुंद करने वाली अफीम चांदी का वर्क लगाए बांटी जा रही है। सारा आकाश खुला है विचार को छोड़कर। इन सब के बीच हम सब आत्मीय क्षण टालते हुए भंवर में घूमती नाव हैं। परंतु इस बुरे समय में भी माँ की करुणा ने बचा रखी है बोरसी भराज, जिसकी सुलगन लिए बचानी है अभी मन की पूरी पृथ्वी। Yatish Kumar. नमस्कार, आदाब, मैं हूँ Irfan. आप सुन रहे हैं लिसन विद Irfan. पेश है Yatish Kumar के संस्मरणों की किताब Borsi Bhar Aanch:Ateet Ka Sairbeen। Aspatal Tak Jaati Nadi. दो बारिशों के बीच कितना बड़ा हो जाता है आदमी। राजेंद्र धोड़पकर। उम्र के चढ़ते पायदान पर बचपन की स्मृतियों से बढ़िया मलहम कोई दूसरा नहीं। अवचेतन की जड़ों में ही सनी हुई ये समय समय पर संचरित होकर जीने की शक्ति प्रदान करती रहती हैं और अगर गलती से दृष्टिभ्रम हो जाए तो समय इन पर वाइपर चलाकर पूरा शीशा साफ कर देता है और यूँ स्मृति की खदान के अयस्क का ईंधन लिए जिंदगी की गाड़ी आगे बढ़ती रहती है। इस यात्रा में रह रहकर बहुत कचोटता है मन, और कचोट की पकड़ से बाहर आने के लिए जाने अनजाने उन लम्हों को अवचेतन से चेतन में बार बार ले आने की कोशिश करता रहता हूँ। बचपन की मिश्री और हलवे भी थोड़ा चख लेता हूँ, जिंदगी फिर से ताज़ा तरीन लगने लगती है। बचपन की यादें अब भी चमकदार, पारदर्शी या यूँ कहूँ डावकी के उमनगोट नदी की तरह बिल्कुल साफ हैं और यहाँ स्मृतियाँ दृश्यों को जस का तस दर्ज कर रही हैं। कल्पना से इतर यथार्थ के बारीक और मुलायम धागों से बुना आकाश गहरे सुख दुख और पीड़ा के रंगों से रंगी हुई पूरी तस्वीर लिए दिख रहा है। कविता लिखने के लिए कवि दूसरों के दुख में किस कदर घुल मिल जाता है और फिर किस कलात्मक ढंग से उस अनुभव को अभिव्यक्त करता है कि वो लोगों के अवचेतन में बैठ जाती है, पर जो बरसों बरस स्मृतियों में अक्षुण्ण रह जाता है ता उम्र कचोटता रहता है और उससे हल्का होने के लिए, उसी अक्षुण्णता से रूबरू होने के लिए जन्म लेता है संस्मरण।
राज्य Bihar, जिला Munger और स्थान किउल नदी जिसके तट पर बसा है अनुमंडल लखीसराय। उस समय का सब डिवीज़न जो अब जिला बन चुका है और वहाँ का अनुमंडलीय अस्पताल जो मेरी ज़िंदगी की किताब में अपनी सारी विषमताओं के साथ हूबहू हाजिर है, जिसके पन्ने बार बार फड़फड़ाते रहते हैं और मेरे चेतन को कुरेदते हुए रह रहकर अपनी उपस्थिति की हाजिरी लगाते रहते हैं। वो जगह जिसे अनुमंडलीय अस्पताल लखीसराय कहते थे, उसने समय से पहले मुझे बड़ा बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। बहुत कुछ सिखाया, बहुत कुछ समझाया। ज़िंदगी के मायने, दोस्ती का मतलब, बहन का होना और भाई का घर से बाहर होने के कारण होकर भी न होना। बहन, माँ और अस्पताल, बस इतनी छोटी सी दुनिया थी मेरी। पिता स्मृति के अलग हिस्से में हैं और पूरी तरह शामिल नहीं है इस संस्मरण में। जब तक मुझे कुछ समझ में आता, बड़े भाई सैनिक स्कूल तिलैया में प्रवेश कर गए और पीछे अपना ओज, अपना पढ़ाकू आभा मंडल छोड़ गए। भैया की प्रतिच्छाया बनना तो मुश्किल था तो अपनी अलग ही आभा बना डाली। लापरवाह, आवारा, भुलक्कड़, घुमक्कड़ और न जाने क्या क्या। वो जब भी लौटते तो नाना जी के घर Munger छुट्टियाँ मनाने चले जाते। अस्पताल की ज़िंदगी को माँ, दीदी और मैंने एक साथ जिया। पापा का होना हमारी ज़िंदगी में एक कम वोल्टेज वाली ट्यूबलाइट की तरह था, जो कि हमेशा से ही जलती बुझती रही, यहाँ तक कि मेरी स्मृति में भी। अस्पताल के सामने एक विस्तृत मैदान हुआ करता था, जिसकी सुंदर बाहरी बनावट ज़रूर किसी दिल और दिमाग दोनों में सामंजस्य रखने वाले अभियंता ने बनाई होगी। मुझे अस्पताल हमेशा अंदर से अंधेरे की चपेट में ही दिखाई दिया। अंदर घुप गलियों जैसा वातावरण रहता। वार्ड की तरफ़ हल्की फुल्की रोशनी फैलती रहती, जो खिड़कियों या रोशनदानों से होकर दिन के वक्त भी शर्माती हुई आती। सामने के गेट से वार्ड तक जाना तीसरे पहर के सफ़र के समान लगता। उस अंधेरे से उजाले की तरफ़ के सफ़र में एक अजीब सी कुलबुलाहट मची रहती। स्पिरिट की महक और तरह तरह की दवाइयों का हवा में व्याप्त मिश्रण हमेशा भ्रमित करता कि सांस लेना बेहतर है या सांस छोड़ना। दीवारों पर नमी मानो सिसक सिसक कर अपना दुख और व्यथा सुनाना चाहती हो। परतों में न जाने कितनी ठंडी कहानियाँ छुपाए सफ़ेद नज़रों से घूरती रहती। ठंडी लाश की तरह बेजान ठंडी दीवारें कुछ नहीं बोलती, बस सुनसान में किसी रोती हुई रहस्यमयी औरत की तरह डराती। बारिश के दिनों में अंधेरा और बारिश की बौछार मिलकर साथ साथ वार्ड के गलियारों में छप छप के खेल खेलती और यूँ अंधेरे का वो माहौल और नमी की चिपचिपाहट ज़िंदगी का नमकीन हिस्सा बन गई। कुल मिलाकर हम बच्चों के लिए ये एक पूरा रहस्यमयी संसार था जिसमें हमारा बचपन तप रहा था, पक रहा था।
स्टाफ क्वार्टर के नाम पर अस्पताल के ही कुछ हिस्से को कर्मचारियों ने घेर रखा था। सिर्फ़ प्रभारी जिला चिकित्सक को अलग से बंगला मिला हुआ था, वो भी झूले के साथ, और वो झूला मेरी नज़रों में हमेशा से चुपता रहा। झूले पर बैठकर अंगूर खाता हुआ उनका लड़का अपनी संपन्नता के दर्पण में हमारे अस्तित्व को बौना बनाते हुए चिढ़ाता नज़र आता। अंगूर उन दिनों हमारे लिए ज़्यादा खट्टे होते थे। स्मृति में जिसकी खटास आज भी मेरी मीठी ज़िंदगी का रस बिगाड़ देती है। लगभग स्टेडियम जितना बड़ा पूरा मैदान बिना एक भी पेड़ पौधे के पूरा खुला आसमान लगता, जहाँ हमेशा से आमंत्रण था झूमती हवाओं के साथ उड़ने का, उन्हीं झूमती हवाओं में पला बढ़ा मैं। माँ स्टाफ नर्स थी। ठीक अस्पताल के पीछे वाले वार्ड के एक छोटे से हिस्से पर बाकी लोगों के साथ हमारा भी कब्जा था। हम उस छोटे से हॉल में साड़ियों की दीवारें बनाकर रहते थे जो रिश्तों की डोरी में बंधी थीं और बेहद मज़बूत थीं। माँ के आने और जाने की कोई समय सीमा तय नहीं थी। वस्तुतः हम दोनों भाई बहन एक दूसरे के राजदार थे। मेरी सारी शैतानियाँ, बदमाशियाँ और अय्यारियाँ सब दीदी को ही पता होती। माँ की नज़रों ने मुझमें कभी कोई ऐब देखा ही नहीं। वो मेरे झूठ को भी आसानी से सच मान लेती और अस्पताल के हर उस स्टाफ के साथ बिना कुछ सोचे समझे लड़ आती जो मेरी शैतानियों की फहरिस्त लिए घूमते रहते। कालांतर में ये अटूट विश्वास मेरे सकारात्मक बदलाव का कारण बना। उन दिनों निरोध निशुल्क बांटा जाता था। बांटने के लिए शायद कोई नियमित संख्या माने के कोटा भी निर्धारित की गई होगी, जिसे पूरा करना निहायत ही अनिवार्य रहा होगा कर्मचारियों के लिए। इसलिए पेपर की भरपाई के साथ साथ कई बार पूरा का पूरा पैकेट ही मैदान में फेंका हुआ मिल जाता। हम बच्चों के लिए वो फ्री का गुब्बारा था, जो मैदान पर घास को छूते ही फट जाता है। हम इसकी असल उपयोगिता से पूरी तरह अनभिज्ञ थे। बेखबर मासूम हम निरोध के गुब्बारे उड़ाते उड़ाते अस्पताल के अंदर घुस जाते। सबके सब हमें यूँ देखकर दबी दबी हँसी में खिलखिलाते, एक दूसरे को केहुनियाँ मारते हुए कभी कभी हँसते और डांट फटकार भी लगा देते, पर कभी किसी ने सही बात समझाई ही नहीं। कई बार तो गुब्बारा फुलाते फुलाते ही फट जाता और एक अजीब सा पाउडर चेहरे पर चिपक जाता और हम वही शक्ल लिए हुए अगले गुब्बारे की चाह में कंपाउंडर चाचा के पास जाकर जिद करने लगते कि हमें निरोध गुब्बारा चाहिए। चाचा इधर उधर देखते, हमसे नज़रें बचाते छिपाते हुए चुपके से हमें हमारा गुब्बारा दे देते। ऐसी कई जानी अनजानी शरारतों से भरा हमारा बचपन अपने ही सलीके से गुजर रहा था। तब मल्टी स्किलिंग का नाम इतना आम नहीं, पर माँ ऑल इन वन थी। इसके लिए उनको हर जगह किसी के भी रिप्लेसमेंट के लिए उपयुक्त और जिम्मेदार मान लिया जाता। कंपाउंडर नहीं आया है, दवाइयाँ बांटनी है, या सर्जन का सहयोगी नहीं आया है तो ऑपरेशन थिएटर में काम करना है, या फिर किसी गाँव में कैंप के लिए जाना है मतलब कहीं भी, कभी भी। एक ही पंक्ति में कहना हो तो माँ कभी न थकने वाली चींटियों की तरह अपनी जिम्मेदारियाँ निभाती रहती।
ऑपरेशन थिएटर को थिएटर क्यों कहते हैं, कभी समझ नहीं सका, पर वहाँ घटित होने वाली ढेरों सच्ची कहानियाँ हमेशा बड़ी दिलचस्प लगीं। ऑपरेशन थिएटर के ठीक पीछे हमारा छोटा सा हथियाया हुआ घर था। ऑपरेशन थिएटर की खिड़की हमारे घर की तरफ़ खुलती थी। ऑपरेशन के दौरान अक्सर हम अपनी दिदिया के साथ खिड़की के भीतर झांकते रहते और कई बार दृश्य भी ऐसे होते जो साधारण बाल मस्तिष्क में कौतूहल और भय दोनों एक साथ भरते। उसी खिड़की से चाय और पकौड़े की दरख्वास्त और आदेश समय असमय अपने रंग बदल बदल कर मिलते, जैसे यहाँ कोई फ्री का होटल चल रहा हो और हमसे चाय और पकौड़े की शक्ल में वहाँ रहने का किराया वसूला जा रहा हो। दीदी बनाती और मैं वार्ड बॉय की तरह सबको खिड़की के रास्ते चाय नाश्ता पहुंचाता। साथ ही गवाह भी बनता रहता ऑपरेशन थिएटर में रोज जन्मती विचित्र और अजीबोगरीब कहानियों का। वो सारी कहानियाँ बिना बताए समय की पीठ पर दर्ज होती चली गईं। कई बार ऐसा भी होता कि किसी संदिग्ध क्रिमिनल को गोली लग गई, वो पुलिस से बचकर आया होता और परिसर में चर्चा हो रही होती कि अब इसका क्या किया जाए, और अंततः भय के मारे बिना पुलिस को खबर दिए उसका इलाज कर दिया जाता। कभी कभी वैसे लोगों को नींद की सुई लगाकर पुलिस को इत्तला कर दी जाती। ये सब उस आदमी के अपने वर्चस्व और समय की नज़ाकत पर निर्भर करता था। बुरा जितना शक्तिशाली उतना ही असरदार। लोकल सिस्टम ने समय समय पर अपने कानून खुद गढ़ रखे थे, जो लिखित न होने पर भी सबके अबोले ज़ुबान पर होते थे। व्यवस्था ने अपना संतुलन पूरी तरह बनाया हुआ था। कुछ गुदगुदाने वाली रोचक घटनाएँ भी घटती रहती, जैसे एक दिन एक बूढ़ी अम्मा की सांस अटक गई। पता चला कि पेट दोगुना फूल गया है। सत्तर साल की अम्मा अंतिम सांस के लिए तड़प रही हैं। देर रात का समय होगा, सुपर इमरजेंसी वाला माहौल, क्योंकि ये हसनपुर के किसी धनाढ्य दबंग के घर का केस बताया गया। सो सब लोग सुनकर भागे भागे पहुँचे। सब परेशान कि हुआ क्या है। बूढ़ी अम्मा कुछ कह नहीं पा रही थी, बस सांस की दिक्कत के इशारे किए जा रही थी। उपयुक्त निरीक्षण और घर वालों से बातचीत पर निष्कर्ष ये निकला कि अम्मा ने ज़रूरत से ज़्यादा चूड़ा खा लिया था और रात में पानी पीना भूल गई थी, और जब पानी पिया तो चूड़ा पेट में फूल गया और गैस ने हलक पर कब्जा कर लिया। सांस अटक गई और फूले हुए पेट को ढीला करने के लिए पाइप डालकर गैस उतारी गई। उसके बाद सभी लोग बूढ़ी अम्मा को ऑपरेशन रूम में ही छोड़कर भाग खड़े हुए। सचमुच पूरा कमरा अमोनिया वाली दुर्गंध से भर गया। अम्मा की कहानी आज भी जब याद करते हैं तो पेट पकड़ पकड़ कर हँसते हैं। कुछ घटनाएँ बहुत ही मर्मस्पर्शी थीं, जैसे माँ अकेली आई, बच्चे को जन्म दिया और चल बसी।
अकेली आई माँ का यूँ बेसमय जाना और अस्पताल को एक और अनाथ बच्चे की ज़िम्मेदारी दे देना, सच में बहुत क्रूर समय था वो। दृश्य भी ऐसा जहाँ बाप का नामो निशान नहीं, माँ की लाश सामने और मासूम नज़र चमक कर खिल खिल कर कहे, मुझे खूब दुलारो, खूब प्यार करो। लाश को देखकर आँखों में आँसू और नौनिहाल को देखकर मुस्कान भगजोगनी की तरह चेहरे पर आती जाती रहती। ऐसे असमंजस भरे क्षण बहुतेरे होते। हम में से ही कोई उस बच्चे को रुई से दूध पिलाता होता तो कोई लोरी सुनाता। कानूनी प्रक्रिया को जगने में समय लगता, इसलिए प्रशासन की नींद टूटने तक बच्चे को ज़िंदा रखना ही प्राथमिकता रहती। कुछ घटनाएँ ऐसी भी थीं जिसमें ममता और वात्सल्य के इतर क्रूरता की कोई सीमा नहीं थी, जैसे बच्चे को जन्म देते ही कुछ घंटे में प्रसूता का रफू चक्कर हो जाना। प्रश्न उठता कि अब उस लावारिस को कौन देखेगा? फिर परिवार को खबर दी जाती और बच्ची को उसके घर पहुँचा दिया जाता। कभी कभी परिवार ही माँ और बच्ची दोनों को छोड़कर भाग जाता, कहता, तीसरी बच्ची हुई है, अब इस करमजली को कौन ले जाएगा? हम सब मिलकर उसे कुछ दिन अपने साथ रखते, फिर न जाने वो दोनों कहाँ गुम हो जाते। एक बार तो बच्ची की शक्ल बहुत ही भयानक निकली तो लोगों ने उसे राक्षसी का अवतार मान लिया और उसे मार डालने की साजिश तक रच दी। इन किस्सों की अपनी श्रृंखला है जिसे केंद्र बिंदु बनाकर लिखना शुरू कर दूँ तो अलग से पूरी किताब रचनी पड़ेगी। इन किस्से कहानियों के बीच मेरे लिए माँ का बेहिचक आगे बढ़कर सब संभाल लेना, असहज समय में अविलंब उपयुक्त निर्णय लेना हमेशा से प्रेरणादायी रहा और हमारे अंतस में कहीं इस गुण के बीज जन्मते रहे और समय के साथ पनपते भी रहे। हमने माँ को हर ऐसी अनसुलझी समस्या को बिना परेशान होते हुए सुलझाते हुए देखा है। जटिलता को सहजता से सरलता में परिवर्तित होते हुए देखना मेरा सौभाग्य रहा है। कालांतर में माँ को इन गुणों ने चर्चित और परेशान दोनों किया। पास के गाँव हसनपुर, जो कि किऊल नदी के तट पर बसा हुआ था, वहाँ बालू पर वर्चस्व रखने को लेकर घटित घटनाओं का प्रतिकूल असर अस्पताल पर सीधा पड़ता था। उन दिनों गोलियाँ चल जाना उतना ही स्वाभाविक था जितना सर्वदा सूखी किऊल नदी में असमय बाढ़ आ जाना। हर बार किसी को गोली रात में ही लगती और बत्ती का उसी समय गुल होना प्रकृति का विधान सा लगता। एक अजीब रहस्यमय आवरण पूरे वातावरण को घेरे रहता। हमेशा खुसुर पुसुर और बुदबुदाहट हवा में तैरती रहती। हम बच्चे उस अस्पष्ट भय से विमुक्त, बेखबर मटर गश्ती करते फिरते तो कभी सब कुछ दूर से निहारते रहते। सच पूछिए तो ये अस्पताल हमें हमेशा नाटक का मंच ही लगा, जिसे हम जैसे बच्चों ने कभी विशुद्ध दर्शक तो कभी अदाकार की तरह जिया।
नया अस्पताल अभी अभी बना ही था और हम लोग पुराने अस्पताल जो कि एक हेल्थ यूनिट जैसा था से आए थे। सच ये भी था कि अब तक आधे कर्मचारी ही आ पाए थे। स्टाफ की कमी के कारण या ज़्यादातर कर्मचारियों के शहर में रहने के कारण माँ को सफ़ाई से सर्जरी तक हर काम करना पड़ता। हालात ऐसे भी हो जाते कि दस साल की उम्र का मैं और मुझसे ढाई साल बड़ी दीदी को ज़रूरत पड़ने पर ऑपरेशन के दौरान टॉर्च दिखाने का भी काम करना पड़ता। मुझे याद है कि हमारे कमज़ोर हाथ कई बार थरथराते और उन्हें ऑपरेशन करने में कितनी दिक्कत होती। मुझे याद है अक्सर जब किसी खास महाशय को गोली लगी होती तो उनका व्यवहार बड़ा अजीब सा होता। कमरे में हेकड़ी और विनती का मिश्रित स्वर गुंजायमान होता, जिसमें कुछ चुनी हुई गालियाँ भी शामिल होती। वो सर्वदा भूल ही जाते कि सामने पुरुष है या महिला या फिर बच्चे। उन्हें सिर्फ़ ये याद रहता कि वो दर्प से ओत प्रोत पुरुष हैं जिनका अधिकार है बेहिसाब गालियाँ बरसाना। हालाँकि ऐसे लोगों को रास्ते पर लाने के लिए अस्पताल के भी अपने नुस्खे और सधे हुए तरीके थे। उनके ऑपरेशन में सबसे ज़्यादा वक्त लगता जो सबसे ज़्यादा गाली देते। साथ ही सबसे ज़्यादा सुई और ऑपरेशन के सबसे गहरे घाव भी उन्हीं को सहने पड़ते। कई बार जब वैसे महाशय से भी बड़े महाशय को गोली लगती तो न जाने कैसे अस्पताल की बत्ती अपने आप गुल हो जाती और उन्हें बाहर खुले आकाश में ही बेंच पर ऑपरेट करना पड़ता। हम दोनों भाई बहन टॉर्च की रोशनी को बार बार केंद्रित कर गोली का खेल देखते रहते। गोली को बाहर निकालने का तरीका बच्चे को गर्भ से निकालने जैसा ही होता। वो भी कभी दिखती, कभी ओझल हो जाती। आदमी को देखकर टांका लगाने की संख्या का भी निर्णय लिया जाता। अब सोचता हूँ, प्रत्यक्ष खून देखने का जितना डर अब लगता है, तब क्यों नहीं लगता था? दस साल की उम्र में ये दिल दहलाने वाले अनुभव थे। ये घटनाएँ आपको कठिन समय के लिए बहुत ही चुपके से तैयार करती रहती हैं और वो कठिन समय बिना तैयारी का वक्त दिए, बिना बताए अचानक धप से प्रकट हो जाता है। आपकी सहनशीलता में परिपक्वता का आवरण चढ़ता रहता है और एक वक्त ऐसा भी आता है जब आप मौत तक के दर्द से जर्द नहीं होते, मानो कुछ भी महसूस नहीं कर पा रहे हों और ये दुर्घटना एक सामान्य घटना जैसी प्रतीत होने लगती है। ऐसा ही हुआ था जब असमय पिता गुजर गए और हमें लगा ये एक सामान्य घटना ही तो है, जबकि अब भी मैं बहुत छोटी सी बात पर या फ़िल्म के किसी भावुक सीन को देखते हुए या अपनों के बीच अपनी बात रखते हुए रो पड़ता हूँ, जबकि बड़ी व्यक्तिगत घटनाओं जैसे किसी अपने को खोने या अस्पताल में भर्ती होने पर शून्य की पनाह में चला जाता हूँ। एकदम पत्थर समझ लीजिए, शायद मनोभाव की ऐसी अदला बदली का कारण अस्पताल में बीता बचपन ही हो। सच यह है कि मुड़े तुड़े इरादे अपनी जेब में आज भी रखता हूँ। मुझे हमेशा से विश्वास है कि वो मेरा साथ देने वाले हैं। हालाँकि समय की ठोकरें अक्सर मेरे इरादे बुहार देती हैं और मैं खाली जेब बेइरादा घूमता फिरता रहता हूँ। यही बेइरादा यायावरी एक निर्वात रचती है और मैं उसमें प्रवेश कर सुकून की पनाह पाता हूँ। फिर से ज़िंदा हो जाता हूँ।
आज भी कुछ नहीं बदला है। जब भी शून्य में विचरता हूँ, निर्वात का खोल सबसे सुकून की जगह लगती है। यहाँ मुझे विस्मृति की पनाह मिलती है। पर सच ये भी है कि विस्मृति को जगाने और स्मृति में बदलने के लिए हम जीवन को अपने पुराने ढर्रे यानी कि पुरानी पटरी पर ले जाना चाहते हैं। इसके लिए उसे खास लय की तलाश होती है और आगे बढ़ने के लिए ताल मिलाने की भी। जिस लय और ताल से भरे झूम की तलाश रही, वो अक्सर मुझे रेलवे यार्ड में मिली। बचपन में सुनसान किऊल नदी में भी जब मन नहीं रमता, तब स्टेशन से दूर पटरियों पर कूदता फांदता रहता। वहाँ ठहरी हुई नदी से विपरीत चारों ओर चीज़ें गतिमान थीं। इस लय ने मुझे उस निर्वात के बढ़ते जाल को तोड़ने में हमेशा मदद की। तब कभी सोचा भी नहीं था कि ये पटरियाँ मेरी ज़िंदगी में कितनी दूर तलक का साथ लेकर आई हैं कि आज भी इन्हीं के बीच जीवन बीत रहा है। उस समय की रेल से जुड़ी कई घटनाएँ याद आ रही हैं, पर कुछ घटनाओं को यहाँ साझा कर रहा हूँ जिसकी स्मृतियाँ आज भी बिल्कुल तरोताज़ा हैं। एक बार जख्मी हालत में एक बूढ़ी अम्मा को लाया गया जिनका पैर अस्पताल में आते ही काटना पड़ा। वो रेलवे स्टेशन के यार्ड में कोयला चुनती थी। थोड़ी पगली, अन्यमनस्क सी, खोए हुए बेटे की याद में बुदबुदाती फिरती। कैसे गिरी, किसने धक्का दिया या आत्महत्या की कोशिश थी पता नहीं, पर यह अप्रिय घटना घटी और ट्रेन से उनका पैर अधकुचल सा गया, जिसे अविलंब अस्पताल आते ही ऑपरेट करना पड़ा। अस्पताल का अपना ही नियम होता है, जो दवाइयाँ सप्लाई में कम होती हैं, उनकी राशनिंग होती है। कोटे से बढ़ती हैं और इस कोटे के अनुसार डाइकट्रीसिन इंजेक्शन एक सप्ताह में ही खत्म हो गया। जैसी हालत थी कि दवाई अभी कुछ दिन और अम्मा को मिलनी चाहिए थी। माँ के साथ पूरी टीम चिंतित थी और तभी शांति मौसी ने दिमाग लगाया कि जितने उपयोग में लाए गए खाली इंजेक्शन के वाइल हैं, उन्हें डिस्टिल्ड वाटर से धोकर उस पानी को अम्मा को चढ़ाया जाए और ऐसा ही हुआ। इस उपाय ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया। थोड़े ही दिन बाद जब वो थोड़ी सामान्य हुई तो सबने ये महसूस किया कि रात दिन अम्मा अपने बाल नोचती रहती है, बुरी तरह सिर खुजाती रहती है। उनके बाल बिल्कुल चिड़िया का खोता और साथ में स्प्रिंग की रस्सी वाला छल्ला भी। हम लोग उनके लिए पावरोटी चाय लेकर जब जाते तो इतने गंदे बाल की बदबू से परेशान होकर सांस रोके वहीं सामने रखकर भाग आते। तब माँ और शांति मौसी को एक और उपाय सूझा और उन्होंने मिलकर उनके बालों को तारपीन के तेल में भिगोया, तौलिया लपेटकर रात भर छोड़ दिया। सुबह जब तौलिया हटाया तो हज़ारों की संख्या में जूं चिपकी पड़ी मिली। सबको ये देखकर उबकाई सी आ रही थी, पर इस काम को रोज़ाना करने में दीदी ने माँ की बहुत मदद की। गर्म पानी से उनके पूरे बदन को साफ किया गया। वो बिल्कुल अलग नजर आने लगी। बहुत जल्द एक अलग ही रूप था सामने, जिसमें अभी जीने की अथाह चाह बची हुई थी।
जाते हुए हम सबको ढेर सारा आशीर्वाद दिया। स्नेह की अविरल धार में कितनी दुआएँ निहित थीं, ये उनकी आँखों से साफ़ दिखाई दे रहा था। जब वो आई थी तो कोयले की धूल से सनी हुई थी और जाते समय एक सुंदर गोरी दिव्य अम्मा दुआओं के पुंज पीछे छोड़ती जा रही थी। रेल से जुड़े हुए किस्से हैं जो शुरू कहीं भी हों, पर अस्पताल की चौहद्दी में आकर ही खत्म होते हैं। इसी कड़ी में एक बार जीआरपी राजकीय रेलवे पुलिस द्वारा तीन लोगों को लाया गया। तीनों का शरीर बुरी तरह से ऐंठ रहा था और साथ ही वो बिल्कुल बेसुध थे। पता चला बाढ़ और बढ़िया स्टेशन के बीच किसी नशाखोर ने उन्हें खाने के बहाने कुछ ऐसा खिलाया कि वो बेहोश हो गए। नशाखोरी के शिकार लोग अक्सर हाँ आते रहते अस्पताल में, पर शरीर की ऐसी ऐंठी पहली बार देखी जा रही थी। चेहरा टेढ़ा हो गया था और इन तीनों लोगों में एक की हालत ज़्यादा खराब हो रही थी। उन तीनों का सामान तो पहले ही गायब हो चुका था, उनके पास पहनने और खाने के लिए कुछ भी नहीं बचा था। पैसे सामान के साथ चोरी हो चुके थे। अस्पताल में सभी लोगों द्वारा जो कुछ भी बन पड़ा सब किया गया, पर उनमें से एक बीमार पाँच दिन के बाद भी पूरी तरह होश में नहीं आ पा रहा था। रह रहकर नींद में वो अपने आप चिल्लाता और उसका शरीर तड़प उठता। उसके शरीर में पानी भी इस डर से लगातार चढ़ाया नहीं जा पा रहा था। उसे एक क्षण को होश आता भी तो वो जो कहता किसी के पल्ले नहीं पड़ता, बस होश आने पर गुंगियाता रहता। बाकी दोनों मरीज़ तो दस बारह दिन में लगभग ठीक हो गए, पर यह शख्स तो जैसे अन्यमनस्क हो गया। बारहवें दिन भी बहुत मुश्किल से अपने गाँव का नाम भर ही बोल पाया। पुलिस को इत्तला करने के बाद ये निष्कर्ष निकाला गया कि इसे इसके गाँव भेजा जाए। वहाँ कोई ना कोई ज़रूर पहचान लेगा। समस्या ये थी कि ये कैसे गाँव जाएगा, इसे कौन लेकर जाएगा। ऐसे में एक पुलिस कांस्टेबल इस शर्त पर तैयार हुआ कि एंबुलेंस मिलेगी तभी पहुंचाऊँगा। अब समस्या ये भी थी कि एंबुलेंस में मरीज़ लाए जाते हैं, घर नहीं भेजे जाते। माने कानूनी अड़चन जिसकी काट ढूंढना ज़रूरी था। अब सरकारी अस्पताल में एंबुलेंस से गाँव तक भेजने का जिम्मा कौन उठाए? कायदे कानून के भीतर इसे कैसे निपटाया जाए? मानवता सारे कायदे कानून से बढ़कर होती है और यही सोचकर सभी स्टाफ ने मिलकर एंबुलेंस के तेल का खर्चा साझा किया और ड्राइवर को मनाया गया कि इसे गाँव छोड़कर आए। सारे अस्पताल को इस सामूहिकता ने चैन की सांस देना किसे कहते हैं सिखाया। ऐसी घटनाएँ हम बच्चों के लिए एक सच्ची सीख जैसी थी। रेल से जुड़ी हुई एक और मार्मिक घटना सुनाता हूँ, जिसे याद करते हुए आज भी मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ट्रेन ने झाझा क्रॉस किया था। झाझा और जमुई के बीच गिद्धेश्वर जंगल है। वैसे तो ये जंगल नक्सलियों का घर है, पर वहाँ का गरीब कुनबा इसी जंगल से लकड़ी चुनकर या काटकर ट्रेन में अवैध रूप से ढोता आया है।
ट्रेन के दरवाजे के पास शौचालय के बीच लकड़ियों का गट्ठर होना उन दिनों इतना आम दृश्य था कि सभी यात्रियों को यह सामान्य ही लगता था। वैसे भी दुर्घटना घटने से पहले तक सब सामान्य ही लगता है। बाद में सौ गलतियाँ निकालिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। गर्मी अपने चरम पर थी, दोपहर का समय था। किसी की पी हुई बीड़ी की चिंगारी थी या लापरवाही में फेंकी हुई अधजली बीड़ी देखते देखते लकड़ियों का गट्ठर दावानल में बदल गया। ड्राइवर को जब तक लपटें दिखती, तब तक ट्रेन ने अपनी गति बनाए रखी थी। पर जैसे उसे समझ में आया कि कुछ बड़ा घटने वाला है, उसने अपनी गति को और तेज कर दिया। और यह सोचकर कि किसी तरह किऊल स्टेशन पहुँच जाए तो पानी की व्यवस्था हो जाएगी, पर लपटों ने उसकी एक न सुनी और चेन पुलिंग और अपनी जान बचाने के सामूहिक असर ने उसे आउटर पर ही इमरजेंसी ब्रेक लगाकर ट्रेन से छलांग लगाने को मजबूर कर दिया। अच्छी बात यह थी कि ट्रेन में कोई एसी का डिब्बा नहीं था। दरवाजे पर गट्ठर होने के कारण लोगों को कूदने में मुश्किलों का सामना करना पड़ा। सौ से ज़्यादा लोग जख्मी हो गए। आम जन और सरकार के साझे प्रयास से सबको अस्पताल लाया गया। अस्पताल जले हुए लोगों की कराह से कराहने लगा। हम बच्चों के लिए ये एक भयावह मंजर था। नवजात शिशु, छोटे बच्चे, बूढ़ी अम्मा, नववधु, बूढ़े बुज़ुर्ग सब एक लाइन से कराहते हुए। इस बुरे समय में बस एक बात अच्छी थी कि चार पाँच को छोड़कर कोई डीप बर्न केस नहीं था और सब लोग संभालने की स्थिति में थे। जलन का दर्द कितना हृदय विदारक होता है, ये वही समझ सकता है जिस पर बीत रही हो। एक नवविवाहित जोड़े का पूरा सामान जल गया, दुल्हन का पैर और दूल्हे का हाथ जल गया, पर दोनों दर्द में भी एक दूसरे को कितनी प्यार भरी नज़रों से देख रहे थे, उसमें ढेर सारा ढाढ़स बंधा था। तेरह धनाढ़ व्यापारियों का एक समूह भी था, जिनका सब सामान जल चुका था। उस समय उनके उपचार के साथ ज़रूरी था उन सब के लिए खाने का इंतज़ाम होना। इतनी बड़ी घटना में समाज के लोगों की प्रतिभागिता हो जाए तो कितना सुखद। दुख पर थोड़ा मलहम लग जाता है। राजकुमार एक कांग्रेसी थे जिन्होंने इन मरीजों को यहाँ पहुँचाने में मदद की थी। उन्होंने ही हिम्मत की और कई लोगों को इकट्ठा किया। सबके घर से चावल, आलू और दाल लाया गया। मेरा और बच्चों के साथ काम था बाल्टी भर भर कर पानी लाने का। उस समय मेरी उम्र कुछ ऐसी थी कि हैंडपंप चलाने के लिए मुझे हर बार उछलकर पंप के हैंडल के ऊपर चढ़कर लटकना होता। इसलिए एक दो बाल्टी के बाद ही मुझे इस काम से हटा दिया गया और अब मैं सबको गिलास और मग छलकाते हुए पानी बांट रहा था। जामुन मामा जो कि खानसामा यानी रसोईया थे, वो स्वयंसेवक की तरह अपने काम में जुट गए। ईंट का चूल्हा बना और बड़ा सा तसला चढ़ाया गया। जैसे इंजन में कोयला डालकर आग बढ़ाई जाती है, वैसे अस्पताल से इकट्ठा किए गए कूट यानी कार्टन की दफ्ती और स्टोर की पैकिंग की लकड़ी डालकर आँच बनाई गई और बढ़ाई गई। सच, दर्द के माहौल में मलहम पक रहा था।
भैया छुट्टी में आया हुआ था और मरीजों को उतारने, बिठाने और स्ट्रेचर पकड़ने में पाल मामू की मदद कर रहा था। दूसरे दिन सुबह दर्द कम हुआ, पर दर्द की शक्ल और भयावह हो गई। हम बच्चों के लिए जॉनसन वायलेट वाला बैगनी फफोला बहुत ही विकृत डरावना प्रतीत हो रहा था। इन फफोलों को कैंची से कपड़े की तरह काटते हुए देखना और उससे बहते हुए पानी की धार की फुहार आपको भीतर तक हिला देगी। सुबह नाश्ते के लिए केले पावरोटी की व्यवस्था अस्पताल की तरफ से हुई, पर हम लोगों ने सबको फिर चापाकल से पानी लाकर पिलाया। उन तेरह लोगों में सबसे बुजुर्ग की आंखें ब्रेड केले के साथ हाथ फैलाते हुए अचानक छलछला गईं। कहने लगे कि अपने शहर में हजारों को पंगत में खिलाते रहे हैं, हाथ हमेशा ऊपर ही रहा है। आज ईश्वर ने यह दिन दिखाया है कि हाथ फैलाकर खाना मांग रहे हैं। जिंदगी ऐसी महत्वपूर्ण सीख देने के साथ बचपन, अस्पताल या यूं कहें जिंदगी की पाठशाला में अपने डेग बढ़ाती रही, नित नई सीख देती रही। यादें भी उन सिक्कों की तरह हैं जो रेल जैसी छुक छुक बचपन के नीचे आकर और चौड़ी हो जाती हैं। चलिए रेल के डिब्बे से बाहर जिंदगी को वापस पटरी पर लाते हैं। ये अस्सी के दशक की बात है। उन दिनों गांव देहात में कायदे कानून थोड़े से ताक पर ही पड़े रहते थे। हर किसी की जिंदगी में कुछ खास वर्ग की दखलंदाजी ज़रूरत से ज़्यादा रहती थी। जातिवाद के आपसी वर्चस्व में संघर्ष अकेला औजार था। ऊंची और नीची दोनों जातियां अपनी अपनी सीमा विस्तार में लगी हुई थीं। सबके जूतों की माप अचानक बड़ी हो गई थी। नई लोकतांत्रिक राजनीतिक पार्टियां जातिवाद का झंडा फहरा रही थीं, जिसका असर गांव और बस्ती पर भी पड़ रहा था। ऐसे में अस्पताल की राजनीति में भी जातिवाद का असर दिख जाना स्वाभाविक था। यहां तक कि बच्चों पर भी इसका सीधा असर हुआ। कभी मन होता तो बड़े डॉक्टर साहब का लड़का हमसे बात कर लेता, कभी साथ में खेल लेता, तो कभी घर में भी नहीं घुसने देता। बच्चे भी गुटों में बट रहे थे, पर बचपना गुटबंदियों को बहुत देर तक टिकने नहीं देता। ये भेदभाव क्रिकेट के मैदान या गिल्ली डंडा और कंचों की आवाज़ में गुम हो जाता। आश्चर्य है, कभी भी जातिवाद हमारे घर से ऑपरेशन कक्ष में जाते चाय पकौड़े पर नहीं पड़ा। सभी जाति के डॉक्टर और सहयोगी समान भाव से जायके का मजा लेते और समय बेसमय ये मांग हमेशा बनी रहती। इन बातों से यही समझा कि सारे ढकोसले पेट के सामने ध्वस्त हो जाते हैं। इसी बीच एक ऐसी घटना हो गई जिसकी कल्पना हम में से किसी ने नहीं की थी। डॉक्टर सिंह भूमिहार नहीं थे, पर अस्पताल को अपनी मर्जी और ज्यादा ही कड़ाई से चलाना चाहते थे। कड़ाई का आलम यह था कि किसी को छुट्टी भी बमुश्किल देते, विशेषकर किसी खास वर्ग को। माँ बंध्याकरण ऑपरेशन कैंप में उनकी पत्नी डॉक्टर उर्मिला की सहायिका के तौर पर जाती थी। डॉक्टर उर्मिला माँ से बहुत हमदर्दी से पेश आती और उनका दोस्ताना व्यवहार माँ को भी उनके प्रति कार्य और कार्य से बाहर दोनों जगह समर्पित रखता। एक बार माँ नहाते हुए फिसल गई और बाल्टी का कोना जांघ वाले हिस्से में लग गया।
चोट लगने से माँ ठीक से चल नहीं पा रही थी और पूरे हिस्से में नीला निशान पड़ गया था। माँ ने आराम के लिए छुट्टी की दरख्वास्त दी, पर अगले दिन ही ऑपरेशन कैंप के लिए सूर्यगढ़ा जाना था। सिंह साहब ने छुट्टी देने से इनकार कर दिया। माँ के बार बार आग्रह करने पर डॉक्टर उर्मिला को कहा गया कि पहले उनकी चोट का निरीक्षण किया जाए। ये माँ जैसी कर्मठ कर्मी के लिए सरासर बेइज्जती करने वाली बात थी, पर डॉक्टर सिंह की जिद के आगे डॉक्टर उर्मिला की एक भी नहीं चली और चोट माँ को दिखानी पड़ी। डॉक्टर उर्मिला माँ की बहुत इज्जत करती थी, इसलिए ऐसा करते हुए उनकी आंखों में क्षमा के भाव अवश्य रहे होंगे। ऐसा सिर्फ इसलिए हो रहा था क्योंकि डॉक्टर सिंह की पत्नी के साथ कैंप में कोई और स्त्री का न होना उनके लिए असहज स्थिति पैदा कर देता। तो कहानी यहां खत्म नहीं होती, यहां से शुरू होती है। कुछ ही दिन बीते होंगे कि डॉक्टर सिंह जनरल शिफ्ट की ड्यूटी पर थे और वहां उनकी कुर्सी के सामने सिर्फ एक ही कुर्सी रखी जाती थी। ग्यारह बजे दिन का समय था और मुखिया जी की पत्नी को बुखार था, सो वो इलाज के लिए आई थी। मुखिया जी की पत्नी भला किसी पंक्ति में कैसे खड़ी होती? वो आई और धम्म से सामने कुर्सी खींचकर बैठ गई। यहां तक तो सिंह साहब ने बर्दाश्त कर दिया, पर समय खराब था कि उसी समय राउंड खत्म करके डॉक्टर उर्मिला भी उनके चैम्बर में आ पहुंची। उनके आते ही सिंह साहब ने मुखिया जी की पत्नी को कुर्सी खाली करने को कहा ही था कि गाली गलौज का माहौल बन गया। किसी तरह से बाकी स्टाफ ने बीच बचाव किया और मामला रफा दफा हुआ। डॉक्टर सिंह के पास लाइसेंस वाली बंदूक रहती थी और वो अन्य जाति का होने के बावजूद अपने आप को हसनपुर के किसी भी बाभन से कम नहीं समझते। बात बात पर बंदूक निकालने की बात करते। अब हुआ यूं कि डॉक्टर साहब को अकस्मात पटना जाना पड़ा और उसी रात उनके घर पर धावा बोल दिया गया। सभी का मुंह कपड़े से ढका हुआ था और वो अपने आप को डाकू कह रहे थे। पिछले दरवाजे को तोड़कर भीतर आए थे। उनकी बेटी मीठी दीदी और डॉक्टर उर्मिला ने उन्हें रोकने की कोशिश की तो बंदूक के कुंदे से सिर पर वार कर दिया गया और डॉक्टर उर्मिला को ठीक ठाक चोट आई। डाकू आए तो थे लूटने, पर सिर्फ घर से बंदूक ले गए। अब चोट सिर पर की गई या डॉक्टर सिंह के आन और शान पर, यह कोई कहने की बात नहीं, पर उसके बाद से डॉक्टर सिंह का स्वभाव बहुत बदल गया। तो ऐसा था हमारा अस्पताल और उसके चारों ओर का समीकरण। मेरी मंद बुद्धि का हाल ये था कि बगल में रहने वाली चिंता मौसी या अंजू मौसी, जो माँ की सहकर्मी नर्स थीं, उनके घर से उधार वाले रोजमर्रा का सामान जैसे चीनी, चाय की पत्ती मांगने के लिए भी उनके नाम रटते हुए जाता था। परचून का कोई सामान लाना हो तो रास्ते भर रटते हुए जाने के क्रम में अगर किसी ने अचानक टोक दिया कि कहाँ जा रहे हो तो सब भूल जाता और माँ के पास वापस डांट खाने के लिए आना पड़ता।
बाद में माँ आजिज होकर सामग्री कम भी लानी हो तब भी लिस्ट बनाकर देती थी। सब्ज़ी खरीदते वक्त मेरा भोला मन और शक्ल सिर्फ़ फावा मिलने का इंतज़ार करता रहता। मुझे सब्ज़ी खरीदते वक्त फावा मिलने पर बड़ी खुशी होती। मन चहक उठता और इस चक्कर में कई बार बिना मोल भाव किए एक ही सब्ज़ी वाले से सारी सब्ज़ी खरीद लेता। घर आने पर जब डांट पड़ती तो मैं बिल्कुल भोथर बन जाता, जैसे चिकने पत्थर पर सब पानी टघर जाता है, ठीक वैसे ही मैं डांट का एक अंश भी नहीं स्वीकार करता। उन्हीं दिनों खबर यह आई कि जयनगर लाल पहाड़ी, जो कि क्यूल नदी के तट से शुरू होती है, वहाँ सुरंग निकली है। सुनते ही अविलंब हम सारे बच्चे पैदल एक ही सांस में पहाड़ी के ऊपरी शीर्ष हिस्से पर जमा हो गए, जहाँ से किसी ने पहले से ही एक बड़ा सा पत्थर हटाया हुआ था और सलीके से कटी हुई सीढ़ियाँ नीचे की तरफ़ जाती हुई दिखाई दे रही थीं। थोड़ा उतरने से नीचे जाती सीढ़ियाँ अंधेरे में गुम हो जा रही थीं। किसी ने फुसफुसाकर कहा कि यहाँ डाकू छुपकर रहते थे और किसी ने बताया यहाँ पुराना खजाना दबा हुआ था जिसे कल ही लूट लिया गया है। सब बातें हम में कुतूहल भर रही थीं। मैंने दीदी की नज़र से नज़र मिलाई। दीदी मुझसे कहीं ज़्यादा हिम्मती थी। उसने भांप लिया कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ और वो आगे बढ़ गई और उसके पीछे पीछे मैं सीढ़ियाँ उतरने लगा। दस सीढ़ियों के बाद ही सांस अटकने लगी। ऑक्सीजन शायद कम हो रहा हो नीचे। अंधेरा और घना होता जा रहा था और फुसफुसाहट भी पुरजोर गूंजती आवाज़ में बदलती जा रही थी। मेरे जहन में सांप का डर काले नाग की तरह फन फैलाए था और अंधेरे में हर हल्की आवाज़ उसे डरावना बना रही थी। दीदी का हाथ मैंने ज़रूरत से ज़्यादा कसकर पकड़ रखा था। आधे रास्ते में ही किसी ने फुसफुसाकर पुलिस के आने की आवाज़ लगाई और हम सब वहाँ से एक साथ भाग खड़े हुए। अस्पताल के स्याह माहौल में भी रोमांच, मस्ती और मनोरंजन सब कितने सहज तरीके से उपलब्ध थे। तब चमचमाती स्क्रीन और जादुई कीपैड नहीं हुआ करते थे। कुछ दिन बाद पता चला कि पुरातत्व विभाग ने सुरंग को अपने कब्जे में ले लिया है और वहाँ से चौंकाने वाली खबरें आ रही थीं। किसी ने बताया कि दक्षिण पूर्व कोने से खुदाई का कार्य आरंभ कर उत्तर पूर्व दोनों कोनों तक प्रथम चरण संपन्न किया गया। दोनों कोनों पर दो दो सुरक्षा मीनार के अवशेष प्राप्त हुए, जो अब तक पूर्वी भारत के सभी उत्खनित बौद्ध मठों से अलग हैं। इस स्थल की पहचान एक बौद्ध भिक्षुणी मठ के रूप में 19वीं सदी के उत्तरार्ध में प्राप्त सिंहनाद अवलोकितेश्वर की मूर्ति पर उद्धृत अभिलेख से की गई। अन्य अवशेषों के साथ भगवान बुद्ध की भूमि स्पर्श मुद्रा तथा वोटिव स्तूप अलंकृत सीलिंग भी मिला। स्मृति और इतिहास एक साथ बनते हुए अलग अलग दर्ज हो रहे थे। 1986 के बाद अब जाकर 2017 में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इसकी खुदाई के लिए 25 करोड़ आवंटन किया और आज भी ये काम पूरा नहीं हुआ है, चल ही रहा है।
चलिए फिर से वापस अस्पताल की दुनिया में लौटते हैं। हमें खबर मिली कि प्रधानमंत्री राजीव गांधी लखीसराय आने वाले हैं। हेलीकॉप्टर उतारने की जगह हेलीपैड का स्थान अस्पताल के पीछे वाले मैदान में तय किया गया। बाँस के बल्लों से पूरा का पूरा मैदान घेर दिया गया। सुरक्षा की पूरी घेराबंदी बना दी गई और हमें सख्त हिदायत दी गई कि बाहर नहीं जाना है। बचपन उन्मुक्त होता है। आज़ाद परिंदे बेड़ियों के गुलाम नहीं होते। ज़रूरत से ज़्यादा और सख्त हिदायतें हमें और विद्रोही बना देती हैं। इसी विद्रोह में हम सब बच्चे एकजुट हो गए और पूरी तैयारी कर ली गई मैदान तक पहुँचने की। सब यही सोचकर इकट्ठा हुए थे कि प्रधानमंत्री जी को कौन कितने नज़दीक से कैसे देख सकता है। भला इतने नज़दीक से देखने का मौका हाथ से कोई कैसे जाने दे सकता है। योजना के मुताबिक हम सारे बच्चे एक एक कर सड़क की बगल वाली नहर के रास्ते वाले घेरे से बिल्कुल सट कर खड़े हो गए। सुबह के नौ बजे हेलीकॉप्टर ने खूब धूल उड़ाई, इतना कि कुछ भी दिख नहीं रहा था। बस धूल के बादल सामने थे और हमारे मुँह, आँख, कान, बाल सब में एक साथ कबड्डी वाली धूल ही धूल भर गई। तभी अचानक गाड़ियों का काफिला लाल बत्ती और सायरन बजाता हुआ निकलता दिखा। हमें लगा कि क्या बेकार में इन्हीं गाड़ियों को देखने के लिए हम सबने इतना जोखिम उठाया। माँ को पता चल गया तो ऐसी पिटाई होगी कि तीन दिन खेलने भी नहीं जा सकेंगे। लेकिन ज़िंदगी आपसे हमेशा न्याय करने की चेष्टा करती है। बस ये हम पर निर्भर है कि हम ज़िंदगी का साथ कितना देते हैं। गाड़ियों के काफिले से उतरकर अचानक सेब और टमाटर के बीच के रंग में स्मित बिखेरते सफ़ेद कुर्ते में हम सबके सामने हमारे प्रधानमंत्री पैदल चल रहे थे। ये किसी स्वप्न से कम नहीं था हमारे लिए। हम अपने छोटे हाथों को लंबाई से ज़्यादा इस आशा में लहरा रहे थे कि शायद वो हमें देख लें और हमारी तरफ़ ही आ जाएँ। पता नहीं क्या हुआ, राजीव गांधी जी अचानक सड़क के उस पार से हमारी तरफ़ मुड़ गए। उन्होंने मेरी नज़रों में नज़रें तो नहीं डाली, पर उनके हाथ हमारे हाथ को हौले से छूते हुए निकल गए। मखमल की छुअन से मानो एक करंट लगा। मैंने उन उंगलियों को कुछ दिनों तक धोया नहीं। वो अपने आप में एक लम्हा था जिसे मेरे बचपन ने हमेशा याद किया और बेहतर उड़ान की कल्पना की। एक बच्चे को किसी राजनीतिक पार्टी से कोई लेना देना नहीं होता। वो तो बस बहाव के धुन में होता है, हवा और पानी की तरह अपनी रवानगी में बहता रहता है। उस स्पर्श के ज़रिए राजीव गांधी जी के व्यक्तित्व ने व्यक्तिगत तौर पर हमेशा प्रोत्साहित और प्रेरित किया और ज़िंदगी के बहाव को एक दिशा ज़रूर मिली। प्रधानमंत्री आगमन के अभी कुछ ही दिन हुए होंगे। रात को 11 बजे खबर आई कि सवारियों से खचाखच भरी एक बस सड़क से समानांतर बहती नहर में पूरी तरह पलट गई है।
नहर की चौड़ाई और गहराई उस बस के जितनी ही थी, इसलिए बस नहर में उलटकर अटक गई थी। लोगों को बस से निकलने का कोई रास्ता तक नहीं मिला। लगभग नब्बे प्रतिशत लोगों का दम पानी में ही घुट चुका था। ये इसलिए भी हुआ क्योंकि सड़क की हालत खस्ता और बड़े गड्ढे होने के कारण बस को कई बार सड़क से उतार कर चलाना पड़ता था। इसी उतार चढ़ाव में बस पलट गई थी। सरकारी महकमा पूरी तरह हिल गया था। जिलाधिकारी और सुपरिंटेंडेंट ऑफ़ पुलिस अपने लाव लश्कर के साथ रात में ही आ गए थे। हम बच्चे खिड़की से अंदर की मीटिंग का नज़ारा देख रहे थे। कोई भी यात्री जीवित या मृत अब तक लाया नहीं गया था। लेकिन चर्चा इस बात पर ज़्यादा हो रही थी कि इतनी बड़ी संख्या को जस्टिफाई कैसे करेंगे। गिनती का खेल यहाँ भी शुरू हो चुका था। राजनीति अपनी रणनीति अलग बना रही थी। किसने स्वीकृति दी इतने ज़्यादा यात्रियों को एक साथ बस में चढ़ाने की? रास्ते में इतने ट्रैफ़िक पुलिस क्या घास छीलने के लिए हैं? सड़क मरम्मत का फंड कहाँ गया? रास्ते में किसी ने क्यों नहीं टोका? एक के बाद एक प्रश्न सांप के फन की तरह उठते जा रहे थे। कोई कह रहा था, गाँव वाले ठेकेदार से वसूली मांगते हैं तो कोई कुछ और। सब तरफ़ अपनी अपनी दलील देने का शोर। समस्याओं की पूरी परतें अब खुली किताब बन चुकी थीं। रातों रात कई लाशों को गायब करने की चर्चा भी हुई, पर सारी बातें और निष्कर्ष हम सही से सुन नहीं पा रहे थे। अंततः लाई गई एक एक लाश को अस्पताल के बाहरी प्रांगण में ही रख दिया गया। वो कीचड़ में सनी, घसीटी गई मानव देहें थीं। स्टोर कीपर शहर में रहता था, इसलिए रात में चादर की कमी को देखते हुए स्टोर का ताला तोड़ दिया गया ताकि कम से कम निष्प्राण शरीर को पूरी तरह ढका तो जा सके। यह हादसा सिर्फ़ दर्दनाक नहीं, खौफनाक भी था और कमज़ोर प्रबंधन ने इसे और भी बद से बदतर बना दिया था। लगभग सुबह के चार बजे नींद जैसे आ जा रही थी तो हम दोनों अस्पताल की छत पर ही लेट गए। नीचे लाशों का काफिला बिछा पड़ा था। उस दिन लगा, सफ़ेद कफन पूरी चांदनी में कुछ ज़्यादा ही दूधिया दिखता है। अजीबोगरीब उधेड़बुन ख्यालों में उलझे छत पर ही पसरे हुए नींद ने अंतिम पहर हमें जकड़ लिया। गहरी नींद में भी कितनी छटपटाहट थी। बाल मन व्याकुल और ज़रूरत से ज़्यादा भयभीत था। मिट्टी से सने चेहरे भयानक शक्ल अख्तियार कर रहे थे। मिट्टी की मूरत और मिट्टी से सने चेहरे में कितना फ़र्क होता है। सुबह सुबह नींद टूटी जब नेताओं का हुजूम उमड़ पड़ा। हम लोगों को छत से अविलंब भगा दिया गया। मैं और दीदी चुपके से पानी टंकी वाली छत के ऊपर वाले छज्जे, जहाँ सिर्फ़ एक रोशनदान था, वहाँ छुप गए। सायरन की आवाज़ें धीमे धीमे थम गई थीं और कर्मचारियों की आपाधापी में भागने की आवाज़ें तेज तेज आने लगीं।
कोई आपस में बात करता गुजर रहा था, जिसे हम आधा अधूरा सुन पा रहे थे। कहा जा रहा था, पोस्टमार्टम करना है। सौ से ज़्यादा लाशें हैं और पोस्टमार्टम की कोई सुविधा है नहीं। क्या करें, कैसे करें? सब आज ही होना है और अविलंब सब लाशों को यहाँ से विदा करना है। जितनी देर मजमा लगा रहेगा, परेशानी बढ़ती रहेगी। अभी तक सुना था कोई डोम होता है जो पुलिस और डॉक्टर के कहने पर खूब दारू पीकर चीर फाड़ करता है। पर यहाँ समस्या संख्या और वक्त दोनों की थी। मीडिया का डर भी था, जबकि ऊपर से आदेश बिल्कुल साफ़ थे, जस्ट क्लीन this mess. एक डोम के बस में सौ पोस्टमार्टम तो कहीं से संभव नहीं थे। हम दोनों ऐसे रोशनदान में छिपे थे जहाँ से सारी लाशें साफ़ साफ़ दिख रही थीं। हरी घास पर सफ़ेद कफन। अचानक देखता हूँ खुले मैदान में मंच सज गया। पूरा पूरा नाटक आज दिन में ही खेलना था। खुले मैदान में डॉक्टर और स्टाफ की फौज अजीब से अस्त्र शस्त्र के साथ जुट गई, जैसे मानो छेनी हथौड़ी हवा में तैर रही हो और डॉक्टर लोहार में बदल गया हो। वो दृश्य ऐसा था मानो अर्जुन महाभारत के युद्ध के उपरांत बिछी लाशों को किम कर्तव्य विमूढ़ दृष्टि से देख रहा हो। वहाँ उसके पास कृष्ण थे, जो गीता के श्लोक से दृष्टिबाधित श्लोकोच्चारण से दृश्य का शोरगुल मस्तिष्क तक नहीं पहुँचने दे रहे थे, और यहाँ बस मेरी दीदी ने एक हाथ से मेरा और दूसरे से अपना मुँह दबा रखा था। दोनों की आँखों से खारे पानी की धाराएँ बह जा रही थीं। नीचे ठीक सामने तांडव जारी था। दिख रहा था हथौड़े और छेनी जैसे औजारों से सीना बेधा जा रहा था। अतड़ियाँ बाहर आ रही थीं और उस शरीर को छोड़ बारी बारी से अगले देह पर प्रहार किया जा रहा था। जान बचाने वाले चिकित्सक वर्ग अपना काम बखूबी निभा रहे थे। ज़िंदगी हमारे सामने मायने बदल रही थी और दबी घुटी सांसों में बेहोशी मुझ पर हावी हो रही थी। जब होश में आया तो माँ बिल्कुल करीब बैठी थी। दीदी रो रही थी और मैं मानो नई ज़िंदगी को नए तरीके से देख रहा था, उनींदी से उजासी की तरफ़। मैंने माँ की उंगली बहुत तेज पकड़ ली। आज भी उस स्मृति में माँ उंगली थामे खड़ी हैं। उसके चेहरे की रेखाएँ दृश्य में अब भी तनी हुई हैं। हम आज भी परिदृश्य में उस दृश्य को जीते रहते हैं। यूँ ही स्मृतियाँ सोपान बनकर संबल में बदल जाती हैं, परंतु बहुत सारी सीढ़ियाँ चढ़नी अभी बाकी हैं। कौन सीखा है सिर्फ़ बातों से? सबको एक हादसा ज़रूरी है। जॉन ईलिया।